हेलो वाईस, आज हम बात करेंगे Redmi 9 Power के fingerprint problem solution के बारे में ओके, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए का बेल का इकन को प्रेस कर लेना है ओके, सो फर्स्ट अफॉल क्या करें, fingerprint के अगर आप लोगों को problem आती है आप लोग अपने phone में settings open करें, ओके, उसके बाद हम क्लिक करेंगे password and security पे fingerprint पे क्लिक करेंगे हम आप अपना pattern यहाँ पर डाल लेंगे, अब देखिए यहाँ पर वैसे privacy के वज़र से आप लोग को यह सब setup screen recorder में देखने को नहीं मिलेगा ओके, बट कोई बात नहीं, आप लोग को मैं बता देता हूँ, दिखिए जो आप लोग ने finger print को add किया होगा पहले, उसको आप लोग remove करें उसके बाद आप लोग को फिर से नहीं तरीके से setup यहाँ पर करना है ओके, फिर से आप लोग को नहीं तरीके से setup करना है definitely आप लोगों की problem fix हो जाएगी और अगर कुछ software में bug होगा, जिसकी वज़े से यह दिक्कतार यह security की आप लोग अपने phone के about phone पे क्लिक करें और phone को update करे, definitely आप लोगों की problem fix हो जाएगी ओके, इस टाइप से आप लोग अपने fingerprint की problem को fix कर सकते है मिलते है next video में जय मतादी